दोस्तो अगर आप भी संजू सैम्सन और विराड कोहली को बैतरी खिलाडी माते हैं इस वीडियो को लाइक ज़रूर गीजिएगा दोस्तो अगर कोहली की कपतानी पर तंज कस्ते हुए क्या बोले सैम्सन आपको उनके बयान का बुरा विडियो दिखाने जा रहे हैं लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है संजू सैम्सन विराड कोली और रोही शर्मा तीनों में सबसे बहतर खिलाडी और सबसे बहतर कपतान कौन सा है नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा 200 ऐपिल 2023 का एक और बेहदी घमासान मुकाबला RCB और रजसान रोल्स की टीम के बीच में खेला गया बैंगलोर के मैदान में मुकाबला था तो बैंगलोर का पलड़ा तो भारी पढ़ना ही था RCB की 200 पहले बल्ले बाजी आई विराट कोली की शिरुवात खुद कपतान के दोर पर तो अच्छी रही नहीं वो शून ने पराउट हो गए और उनके बाद शाबाज एहमद भी दो रन पा है लेकिं दोस्तो इसके बाद फाफ टुपलेसिस और ग्लेन मैक्सवल ने मिलकर है RCB की टीम की बल्ले बाजी के पूरे फार को समहलते होए अपनी ताबरतोड बल्ले बाजी से राजसान का घमढ़ी तोड़कर रख दिया 200 RCB की टीम की तरफ से टुपलेसिस ने 49 गेंदों में 8 चोक के 2 चके चड़कर 65 रन बनाए तो 44 गेंदों में 70 रन की पारी खेल गए थे गलेन मैक्सवल RCB की टीम दोस्तो इन दोनों पारियों के चलते ही 189 रन पर पहुंच गई और जीतने के लिए राजसान को 190 रन चाहिए थे दोस्तो शुरुवात तो राजसान की टीम की भी कुछ जादा अच्छी नहीं थी शूर्ने पर बटलर आउट हुए लेकिन एससवी जैसवाल ने देवदत पड़ीकल के साथ मिलकर फिर पारी के 11 अबर दक टीम को 100 के पार् संजु सैमसन भी 215 गेंदों में 22 बना कर आउट हो गए तब राजसान की टेंशन पाई और शिम्दरन हैटमायर भी आज 3 रन लगा कर रन आउट जैसे ही हुए कभी अंतिम पॉलो का मोमेंटम बिगड़ गया मुकाबला अपने अंतिम ओवर में प्रवेश कर चुका था और दोस्तों यहां से जीतने के लिए 6 गेंदों में लगबग 20 रनों की दरकार थी दोस्तों जितने वले खिलाड़ी अश्विन थे और धुरुप जरेल पहली गेंद पर ही चौका जड़कर दोस्तों अश्विन ने जीत की पूरी तरीके से उमीद जगा दी इसके बाद अगली गेंद पर दो रन मिले और तीसरी पर भी चौका आ गया जीत तो दोस्तों राजिसान के कदम चूमी रही थी कैश्विन आउट हो जाते हैं और फिर जीत नामुम्किर बन जाती है और दोस्तों साथ रन के अंदर से RCB की टीम इस मुगाबले को जीत जाती है लेकि दोस्तों अपने टीम की हार के बाद सैमसन पूरी तरीके से भड़क चुके हैं और हार का ठीकरा के इस खिलाडी पर पोड़ा है हार के बाद सैमसन क्या बोले है चलिए आपको उनका बयान दिखाते हैं दोस्तों आपको बता दे के सैमसन ने हार के बाद अपने बयान में कहा जब आप इस मैदान में खेलते हैं तो एक एक रन बेहदी कीमती होता है मैं हाँ पर पहुत मैच खिला हूँ और जानता हूँ कि यहाँ पर एक रन से भी कोई टीम हारती है तो कोई जीत भी जाती है इस बात में कोई शक्त नहीं कि आज हमारी टीम के खिलाडियों ने जरूरत से जादा रन के इंद बाजी में लुटाए परंतों मुझे पूरा विश्वासता के बल्ले बाजी में हम इसे चेज़ करने का दम रखते हैं कुछ खिलाडियों ने प्रयास भी किया लेकिन उसके बावजूद भी हम लक्षे के करीब नहीं पहुँच पाए शायद हमने कुछ ऐसे खिलाडियों के विगेट्स तो लिये थे जिन से में फाइदा हुआ जैसे की विराट कोहली या शाबाज अहमत लेकिन वक्त रहते हैं अगर हमें डुपलेसिज और मैक्सवेल की जोड़ी तोड़ने का मौका मिल जाता या उसको तोड़ भी देते तो इसमें टार्गेट कब मिलता और हमारे जीतने के चांसे ज़्यादा रहते खेर ना तुमा बलेबासो को दोश दूँगा और ना ही गेंदबासो को जब सामने विराट कोहली जैसे खिलाडी खड़े हैं जो खुद कप्तानी कर रहे हैं अपनी टीम की तो जोश तो उनका भी दोगुना होना ही था और उनके सामने जीतना थोड़ा मुश्किल तो रहता ही है परंतो अब हम दो मैट्स लगातार हार चुके हैं और तीसे मुकाबले के लिए हमारी केवल एक ही रणीती रहेगी किसी भी हाल में जीतना है और अगर इस टूर्णमेट में RCB से एक बार फिर से सामना हुआ तो उन्हें हराने का पूरा प्रयास करेंगे दोस्तो संजू सेमसन ने अपने बयान में वैसे तो किसी भी टीम के एक खिलाडी को हार का जिम्मेदार नहीं बताया है लेकिन कोली की कप्तानी कितनी दंदार है और वो कैसे किसी भी टीम को हारा सकती है इस पर वो जरूर बोल गए लेकि दोस्तों आप सभी को क्या लगता है कोली और सेमसन में बैतर खिलाडी और कप्तान कौन है नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताईएगा और अभी सबस्क्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को तन्यवाद